हेलो गुड मॉर्णिंग आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे नेक्स्ट टूटोरियल वीडियो में इस वीडियो में मैं आपको बताने चाहूँगा ताकि किस तरीका से हम रोग वेस्टर नूटीशन को रीड कर सकते हैं जो कुछ इस तरीका का दिखता है तो और मैं आपको आगे पर बताते चाहूँगा तकि इससे कैसे बढ़ते हैं कैसे समझते हैं इसको किस तरीका से अंडस्टांड करते हैं किस तरीका से हम इससे समझ किस बजाते हैं प्यानों पर तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँ होगा तकि आपने जब भी वेस्टन नूटीशन का नूटीशन देखा होगा कहीं वहाँ पर आपने एक जरूर साइन देखा होगा यह वाला साइन जी देखिए यह वाला साइन वह आपको दिख रहा हो मैं जूम कर देता हूं थोड़ा चली मैं इस क्यों पर एक बार रख की दिखाता हूं यह वाला साइन इस साइन को हम लोग कहते हैं ट्रेबल क्लेफ का मतलब क्या होता है साइन को हम लोग कहते हैं ट्रेबल क्लेफ, C-L-E-F अच्छा आप लोग बहुत लोगों ये भी जाना होगा पर आपने कहीं नहीं सुना होगा और ये बहुत लोग बताते भी नहीं है ताकि ट्रेवल क्लेफ को आप ट्रेवल क्लेफ के साथ सा जी क्लेफ भी बोलते हैं जी क्लेफ इसका मतलब है ताकि इस लाइन में आपको जो भी नोच मिलेंगे वो आपको अपने राइट हैं से प्ली करने हैं नेक्स्ट आते हैं बेस क्लेफ वो हम लोग कुछ इस तरीका से बनाते हैं देखिए सेकेंड लाइन से हम लोग ऐसे गोल बनाके इससे पूरे नीचे तक लाते हैं और फिर यहाँ पर दोठों डॉट देते हैं इससे हम कहते हैं बैस क्लेफ और इससे कहते हैं लोग सी क्लेफ ये भी आप लोगों ने बहुत कम जगा पढ़ा होगा इससे हम लोग सी क्लेफ कहते हैं इसका मतलब है इस जो माक है बास्क लेफ के बाद इस लाइन में आपको जो भी नोट्स मिलेगी वो आपको अपने लेफ्ट हैंड से प्ले करने हैं तो इसके बाद हम जानते हैं तक ही जैसे आप लोगो ने मेरे पिछले वीडियो में देखा था मैंने आपको बताया था कि सारे गामा कैसे बचाते हैं XL, C, D, E, F, G, A, B, C कैसे हम लोग बचाते हैं तो अगर हम लोगो वही रायट है में और वेस्टर नोटीशन में लिखना हुँ तो कैसे लिखेंगे इसबसे पहले हम सटार्ट करेंगे ए case या डेबलगलगलफ का साइन देगए आयंड वारा साइन कुछ नहीं होता, ट्रेवल ध्लेफ ही ओर बोलते हैं, तो ट्रेवल ध्लेफ का साइन देखे, पहले हम लोग यहाप एक लाइन किजेंगे, उसके बाद हम यहाप एक C इस तरीका से हम लोग बनाते हैं, यह हो गया हमारा C, उसके बाद हो गया D, E, F, जी ए बी और आखर में आगया वापस से सी जो प्ली होगा हम लोग की हाईयर ओक्टिफ वे अच्छा यहां पर हम लोग जो ने यह जो लाइन दिया है इसे हम बार लाइन कहते हैं हम लोग यह जो सी टी इफ जी ये बीसी बजाएंगे यह हम लोग बजाएंगे आपके मेट्रोनोम पे जो होगा फोर फोर बीट पे इसलिए हम लोग हर फोर नोट के बाद एक लाइन देने तो इस लाइन को हम लोग कहेंगे बार लाइन तो एक और नए चीज सीखते हैं हम लोग इस लाइन को हम लोग कहते हैं अब बार लाइन अच्छा जब पूरे यह नूट्स खतम हो जाएंगे तो उसके बाद हम लोग दो लाइन देंगे इस तरीका का इस दो लाइन का मतलब होता है डबर बार लाइन इसका मतलब है हम लोगा अब खतम हो गया तो and के लिए अगर हम लोगों नहीं ये लिखा है तो उसके बाद अगर ये खता हो गया c d e f g a b c उसके बाद हम लोग वापस जब return आएंगे c b a g f e d c तो वह हम लोग इस तरीका से लिखेंगे और ये खताम हो गया है तो बस यहां पर लोग दो लाइन दे देंगे इसका मतलब होता है तक ये notation खताम हो गया ये piece खताम हो चुका है अब सबसे इंपोर्टेंट आप लोग के मन में एक सवाल आया होगा ताकि ये line मैंने जब यहां पर g के बाद a बनाया तो यहां पर दिया पर यहां पर जो a है उसमें मैंने नीचे दे दिया आप लोग इसे कैसे भी दे सकते हो कोई matter नहीं करता है अगर आप लोग को ये ल इसे कैसे बजाएंगे सबसे बहले हम लोग मेट्रोनोम ओं करेंगे फोर फोर बीट का है और बजाएंगे बस इसी तरीका से हम लोग वेस्टर नोटीजेंट का c d e f g a b c हम लोग करते हैं अच्छा अगर हम लोग उने यहां पर राइट हैंड में अपना c d e f g a b c किये और लेफ्ट हैंड में कुछ भी प्ले नहीं किये तो हम लोग यहां पर बेस्टर का sign देगे उसके पाल हम लोग यहां second line से उपर से नीचे ऐसे बना देगे इसका मतलब होता है ताकि हम लोग का उपर से नीचे जो जाता है इस तरीका के dots इसका मतलब होता है ताकि हम लोग का four beats जो है वो empty रहेगा उस beats में कुछ नहीं बजेगा तो इसका मतलब हम लोग का left hand कुछ नहीं होगा और right hand में यह सब notes play होंगे अब मैं जो आपको next बताने वाला हूँ ताकि आप अगर C बजाओगे इसको मैं थोड़ा ऐसे कर देता हूँ next मैं आपको बताने वाला हूँ styles of pain देखिए हम लोग जो C बजाएंगे वो एक आप ऐसे बजा सकते हो इस C का मतलब होता है sorry इस C का मतलब होता हम लोग इसका मतलब होता हम लोग हर एक beat पे एक note बजाएंगे ठीक है अच्छा अब अगर आपका C जो है वो इस तरीका नहीं से ना बना के अगर इस तरीके से बनाया हो तो इसका मतलब होता है हम लोग हर दो beat पे एक note बजाएंगे जैसे 1,2,3,4,1,2 इसका मतलब होता है ता कि आपका हर जो दूसरा beat है वो आपका rest करेगा उस पे आप अपना hand play नहीं करोगे अच्छा अब आप जो अपना next अगर आपको suppose चार beat पे खाली एक ही note बजाना है तो उस सी को आप इस तरीका से कुछ लिखोगे इसका मतलब होता है ता कि आपका beat पे बस सिर्फ एक सी बजा फर्स beat पे बजा 1,2,3,4 बस फर्स काउंट पे आपके notes रहेंगे अच्छा next आते हैं अगर इसके ऊपर मैंने एक छोटा सा dot दे लिया तो इसका क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है ता कि यह जो आपका note है इसका two beat पे एक count होता है तो अब इसका लेकिन कितना count होका डेर count होगा मतलब इस note का आधा आप इस पे ही और add कर दोगे तो इसका अगर 2 होता है तो अब इसका मतलब हो जाएगा यह आपका 3 notes बजेगा अगर नहीं समझ पाद हो तो मैं वापस बोल दिता हूँ यह जो note है इसका 2 counts होता है तो अब 2 counts के ओपर अगर हम लोग यह को dot लगा देते हैं तो इसका मतलब हो जाते हैं तक कि यह जो 2 counts है अब यह 2 ना होके 2 के आधा और यह होगा मतलब this plus इसका आधा तो total कितने counts होगा 3 counts होगा तो अब यह कुछ इस तरीका से पज़ेगा one two three one two three one two three अच्छा अगर मैं इस तरीका से लिखता हूँ तो इस तरीके के style को हम रुक बोलते हैं crouchettes अगर मैं इस तरीका से लिखता हूँ तो इसे हम कहते हैं minims अच्छा इस तरीकर की style को हम कुछ नहीं कहते हैं लेकिन अगर वही dot नहीं रहता यह रहता तो इसे हम कहते हैं इसे हम क्या कहते हैं excuse me एक गलती हो गया इसे हम minimums नहीं कहते हैं इसे हम कहते हैं semi brave semi brave और इससे हम कहते हैं Minims अलग-अलग notes के अलग-अलग counts है उनके स्टाइल से अगर आप हर एक note पे हर एक beat पे एक note बजाओगे तो उसे हम Crotits कहेंगे हर चार beat पे अगर आप एक note बजाओगे तो समे ब्रेफ कहेंगे और आप हर दो नोट पे दो बीट पे एक लूट बजाओगे तो उसे हम मीनिम्स कहेंगे अगर आप कोई वीडियो helpful लगाओ तो प्लीज इसे लाइक करिए आज मैं यही खतम करता हूँ अपना वीडियो अगर आपके निसर में आपकी कोई फ्रेंड्स हो जो प्यानों सीखना चाहते हो तो आप उनसे प्लीज इर वीडियो शेय करिए और प्लीज लाइक करिएगा वीडियो से मुझे पता चलेगा ताकि मैंने आपके हेल्प की थांक्यू